अस्सलाम वालेकुम hello and welcome back to Tarannum's Kitchen. I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज हम बनाएंगे Kashmiri style methi paneer. तो चलिए इसकी Recipe देखते हैं। ये मैंने एक छोटा बंच methi का ले लिया है, उसे काट लिया है बारीक बारीक। और ये 250 ग्राम Paneer है, यानी कि पाव किलो। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच सौंठ का पाउडर और आधे से थोड़ा कम चम है लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। और ये एक चम्मच अदरक लहसुन चॉप किया हुआ है और एक चम्मच ग्रीन चिलीज़ जो है हरी मिर्च वो भी चॉप की हुई है। 10 से 12 काजू, दो हरी मिर्च और दो मीडियम साइज़ की प्याज। तो सबसे पहले हम एक पतीली में पानी को बॉईल करने रख देंगे। उसमें हमने जो काजू और प्याज जो हमारी थी उसे मैंने कट करके ये इस साइज़ के क्यूब बना के ऐड कर दी और मिर्ची भी हमारी जो है वो ऐड करके इसे 10 मिनट तक बॉईल कर लेंगे। फिर एक नॉन स्टिक पैन में हम तीन बड़े चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। ये जब ऑयल गर्म हो जाए हमारा तो उसमें हम पाव चम्मच के करीब नमक डाल देंगे, आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। और ये छोटा एक पाव आधा चम्मच हींग है, इसे थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। ये देखिए एक मिनट तक। फिर इसमें हम अपने Paneer जो है वो ऐड कर देंगे। ये 250 ग्राम Paneer है, यानी कि पाव किलो। फिर जब तक हमारा देखिए इसका कलर चेंज होने आ गया है, देखिए इस तरह से हमारा Paneer माशाल्लाह से ब्राउन कलर आने लगा है इसमें। ये देखिए इस बीच बीच में हम ये भी देखते जाएंगे हमारी प्याज जो हमने बॉईल करने के लिए रख दिए थे। देखिए हमारा Paneer होने आ गया है ऑलमोस्ट। इस तरह से ब्राउन करके हमें निकाल लेना है। 10 मिनट तक करना है ब्राउन, सात से दस मिनट। फिर हम उसी पैन में ऑयल दो चम्मच डाल के उसमें हमारा जो अदरक लहसुन था और ग्रीन चिलीज़ थी वो ऐड करके इसे अच्छे से दो मिनट तक सौटे कर लेंगे। फिर उसमें हम अपनी जो methi थी, ये छोटा एक बंच है methi का, उसे मैंने तोड़कर कट कर ली हूँ बारीक बारीक। और हमारी methi को हम अच्छे से 10 मिनट तक भूनेंगे। जितना भूनेंगे उसका कड़वापन निकलेगा। फिर इस, इसे हम ठंडा करके प्याज, मिर्ची और काजू को इसे हम अच्छे से ठंडा करके इसका एक पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए हमारी methi को हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। कम से कम इसे 10 मिनट तक भूनें कि जो उसका कड़वापन है वो चला जाए। फिर इसमें हम हमारे मसाले ऐड कर देंगे, मिर्ची, सौंठ, मिर्ची पाउडर, सौंठ और हल्दी जो था हमने निकाले थे वो ऐड कर देंगे। और इसमें मैंने जो पेस्ट ग्राइंड की थी प्याज का वो ऐड कर देंगे। और इसमें हम आधा चम्मच शक्कर भी ऐड करेंगे। वो क्लिप मैंने आपको दिखाना भूल गई, सॉरी। ये देखिए इसे हम मिक्स करके फिर हम इसे ढककर पकने देंगे। जो है इसका ऑयल सेपरेट होने आए पाँच मिनट तक। देखिए मैंने उसी मिक्स जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसमें मैंने पानी ऐड कर दी हूँ डालकर। देखिए ऐसे हमें चलाते रहना है बीच बीच में।
कलर देखिए माशाल्लाह से इसका चेंज हो गया है थोड़ा। ये देखिए इस तरह से ये पकने आ गया है। मुझे नमक थोड़ा कम लगा था, मैंने नमक ऐड कर दी हूँ। आप लोग अपने टेस्ट के हिसाब से देखें और ऐड करें। इसे चलाते रहना है क्योंकि जो हमने काजू डाले ना उससे लगने लगेगा नीचे। फिर इसमें हम एक जो टेन रुपीज़ वाला डब्बा आता है हमारा जार कंटेनर दही का, वो ऐड कर देंगे पूरा। कम से कम चार चम्मच हम दही ऐड करेंगे। ये देखिए इस तरह से इसमें बॉयल आने लगा है माशाल्लाह से। ये देखिए इस तरह से चलाते रहे, इसका ऑयल जो है सेपरेट हो गया है। अब इसमें हम जो अपने हैं Paneer ऐड कर देंगे और इसे मिक्स करके हल्के हाथों से कि जो हमारे Paneer टूटे ना। मिक्स करके इसे पाँच मिनट तक ढककर पकने देंगे। फिर इसमें हम, ये देखिए मैंने ढक दी, पाँच मिनट तक हो गए हैं। देखिए Cook हो गया, इसमें भी ऑयल सेपरेट हो गया है हमारा। ये देखिए माशाल्लाह से इतनी थिकनेस है इसमें। ये बाद में और इसकी ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है वो और थिक हो जाती है। इसमें अब मैंने दूध की जो मलाई होती है वो ऐड कर दी हूँ, एक से एक चम्मच, एक बड़े चम्मच। आप चाहे तो आप फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हो एक चम्मच। फिर इसे हम बस दो मिनट पका लेंगे और गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। और माशाल्लाह से हमारा जो है Kashmiri style methi paneer तैयार हो चुका है। और अगर आपको हमारी Recipe अच्छी लगी होगी तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe करना ना भूलना। अल्लाह हाफिज़।